नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel home science में, जिसमें मैं आज आप सभी को पढ़ाने वाली हूँ एमए फर्स्ट ईयर का प्रथम प्रश्न पत्र आहार एवं पोषण विज्ञान। जी हाँ, इससे पहले हमने किस टॉपिक पर बात की थी? जल के टॉपिक पर। और आज हमारा नेक्स्ट लेसन है, क्या है? दूषित जल उत्पादक रोग, अर्थात आपके लेसन का नाम है जल जनित रोग। जी हाँ, जल जनित रोग है, जिसमें आज हम लोग जानेंगे जल जनित रोग कौन कौन से होते हैं और किसी एक रोग के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे। जैसा कि देख पा रहे हैं स्क्रीन पर क्या है, दूषित जल उत्पादक रोग अर्थात water born disease. तो जल में घुलनशील तथा अघुलनशील अशुद्धियों के कारण जो स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है वही हमारा क्या होता है, दूषित जल जल उत्पादक रोग कहलाता है। और अभी तक जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वो सब्सक्राइब कर लें। और अभी जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं कि क्लास लाइव चल रही है, आप सब वीडियो को शेयर करें। जितना बच्चे जुड़ेंगे उतना ही मुझे अच्छा लगेगा, जिससे आप सबके लिए और भी अच्छे वीडियो मैं बना सकूं। जैसा कि देख पा रहे हैं क्या है, मैंने कहा कि जल जनित बीमारियां जो घुलनशील अघुलनशील अशुद्धियाँ होती हैं, जो वो मैंने इससे पहले बताया था आप सबको। अशुद्धियाँ को दूर करने के लिए कौन-कौन से उपाय बताए थे, एक भौतिक विधि बताई थी, एक रासायनिक विधि बताई थी और यांत्रिक विधि। ये सब क्या थे, अशुद्धियों को दूर करने के लिए। अब हम लोग देख रहे हैं कि जो जल की अशुद्धियाँ, यदि व्यक्ति वो जल का उपयोग कर रहा है, जिस जो जल अशुद्ध है, तो उससे क्या प्रभाव पड़ता है मानव के स्वास्थ्य पर, इसके बारे में जानेंगे। जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं क्या होता है, स्वास्थ्य पर तो बुरा प्रभाव पड़ता ही है। उसके बाद बीमारियां होती हैं। कौन-कौन सी बीमारी होती हैं, haeja होता है, pachis होता है, टाइफाइड होता है और दस्त की बीमारी होती है। ये सभी क्या होते हैं, जल जनित रोग होते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे pachis रोग के कारण, उद्भव काल और pachis रोग के लक्षण। जी हाँ, इससे पहले मैंने अतिसार रोग, haeja रोग, इन सभी के बारे में बताया था, जलजनित रोग के बारे में। इससे पहले वाले पहले ईयर में अर्थात 2021 वाले पेपर में मैंने आप सबको समझाया था कि pachis और haeja, अतिसार, इन सभी के बारे में। लेकिन आज मैंने आप सभी को pachis रोग के बारे में समझाने के बारे में मैंने सोचा हो सकता है pachis रोग इस बार आ जाए, तो आप सब अच्छे से पढ़ना। pachis रोग के कारण, लक्षण, बचाव, उद्भव काल, इन सभी के बारे में जानेंगे, जैसा कि आगे देख पा रहे हैं। और अभी तक जिन बच्चों ने चैनल को वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को शेयर कर दें, जिससे और भी बच्चे लाइव हो जाएं। क्या है बच्चों pachis रोग? जी हाँ, pachis एक संक्रामक रोग है। यह रोग गंदे जल तथा मक्खियों के कारण फैलता है। जो जल, गंदा जल, अशुद्ध जल होता है और मक्खियां जो होती हैं, उन सभी के कारण क्या होता है, ये pachis रोग फैलता है। इस रोग में पेट में ऐंठन होती है तथा दस्त के साथ खून भी आता है। यदि देखा जाए दस्त के साथ खून आता है तो जाहिर सी बात है उसे pachis हुआ है। pachis रोग दो प्रकार के होते हैं। एक होता है हमारा जीवाणु द्वारा फैलता है, जिसे वैसलरी तथा एमीबिक कहते हैं, वैसलरी रोग होता है जीवाणु द्वारा फैलता है। आगे देखते हैं क्या है वैसलरी रोग के बारे में जानते हैं। वैसलरी पेचिस या पेचिस वैसलरी नामक वैसिलस नामक जीवाणु के कारण होता है। याद रखना, पेचिस जो होता है वैसलरी पेचिस होता है किस जीवाणु के कारण होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेसिलस नामक जीवाणु के कारण होता है। इस रोग में दस्त के साथ साथ ज्वर भी हो जाता है। सॉरी बच्चों, आप सबके कमेंट देख नहीं दे नहीं अभी हम आपको रिप्लाई नहीं दे पा रहे हैं और, और नेक्स्ट में रिप्लाई आप सबको अवश्य देंगे, क्योंकि वीडियो अगर हम आप सबके प्रश्नों का रिप्लाई देते रहेंगे तो वीडियो बहुत ही लॉन्ग हो जाएगा। और आप सबको कमेंट में जो पूछना है वो पूछें और इस इस कमेंट के हिसाब से मैं एक वीडियो आप सभी के आंसर के लिए भी बनाऊंगी। जैसा कि सेकंड देख पा रहे हैं क्या है, एमीबिक पेचिस। जी हाँ, एमीबिक पेचिस क्या है? यह पेचिस जो होता है अंटा अमीबा हिस्टोलिटिका नामक जीवाणु के कारण फैलती है। यह जीवाणु रोगी के मल में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? यह जीवाणु रोगी के मल में पाए जाते हैं। और फिर क्या होता है, पेचिस के जीवाणु बहुत ही सूक्ष्म होते हैं। जी हाँ, यदि प्रश्न बनता है कि पेचिस के जीवाणु कैसे होते हैं तो बहुत सूक्ष्म होते हैं तथा प्रथम प्रकार के जीवाणु बैक्टीरिया तथा दूसरे वर्ग के जीवाणु प्रोटोजोआ वर्ग में आते हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि जो पेचिस होता है वो दो प्रकार के जीवाणुओं द्वारा होता है। तो प्रथम होता है जो जीवाणु वो बैक्टीरिया होता है और सेकंड जीवाणु जो होता है वो प्रोटोजोआ वर्ग में आते हैं। दोनों ही प्रकार के जीवाणु रोगी व्यक्ति के मलमूत्र तथा जूठे बर्तनों में पाए जाते हैं। जो रोगी व्यक्ति का मलमूत्र होता है और जो व्यक्ति अगर कोई व्यक्ति रोगी है तो उसका जूठन यदि कोई खाता है तो उसको भी पेचिस रोग हो जाता है और वह जल द्वारा रोगी के शरीर में पहुंच जाते हैं। जो ये ये जीवाणु हैं ये किसके द्वारा पहुंचते हैं रोगी के शरीर में? जल के द्वारा पहुंच जाते हैं। एमीबिक पेचिस काफ़ी घातक होती है। यह रोग ऋतु परिवर्तन के समय अधिकतर हो जाता है। यह जीवाणु आंतों में घाव तथा सूजन कर जाते हैं। ये जीवाणु जो होते हैं एमीबिक वाले अर्थात प्रोटोजोआ, ये क्या करते हैं, आंतों और आंतों में घाव कर देते हैं और सूजन हो जाती है। इसलिए मल के साथ आंतों से श्लेष्मा तथा रक्त निकलता है। इससे रोगी काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। जी हाँ, जाहिर सी बात है, बार बार रोगी का बार बार पेचिस पड़ रहा है तो वो कमज़ोर तो होगा ही। अब कारण देखते हैं क्या क्या कारण है। नंबर वन है हमारा कारण में, यह रोग मक्खियों द्वारा फैलता है। जो मक्खियाँ रोगी के मलमूत्र तथा वमन पर बैठकर भोजन भोजन पर बैठती हैं। इस दूषित भोजन का सेवन करने से जो स्वस्थ व्यक्ति है वो रोगी हो जाता है। और सेकंड हमारा कब्ज से भी यह रोग हो जाता है। जी हाँ, अभी तक जिन बच्चों ने वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को शेयर कर दें। आप सब बहुत कम लाइव आते हैं, जैसा कि आप सब रिक्वेस्ट भी करते हैं कि मैम लाइव क्लास चलाइए, तो मुझे अच्छा नहीं लगता कि आप सब लाइव नहीं होते हैं, तो इसलिए मैं अपलोड कर देती हूँ वीडियो। और जैसा कि आज तो आप सबका लाइव क्लास चल रहा है, तो आप सब ज़रूर शेयर करें और भी बच्चे जुड़ें। तो अब हम लोग देखते हैं, और जिन बच्चों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, यदि पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जो अभी तक नहीं किए हैं सब्सक्राइब भी कर लें। अब हम लोग सेकंड जानते हैं क्या है pachis के कारण। कब्ज से भी यह रोग हो जाता है। जी हाँ, यदि किसी को डाइजेस्टिंग जैसे कि कब्ज है और डाइजेस्टिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है तो इससे भी क्या होता है, रोग हो जाता है pachis रोग। दूषित जल का सेवन करने से भी यह रोग हो जाता है। और फोर नंबर है सार्वजनिक सार्वजनिक स्थल, मेले तथा अधिक भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर शादी विवाहों में कच्चा पका भोजन करने से भी यह रोग हो जाता है। जी हाँ, यदि कच्चा पका भोजन करते हैं आप, सही से भोजन नहीं लेते हैं, अधिक प्रोटीन युक्त भोजन करते हैं, अधिक वसा युक्त भोजन करते हैं, तो आपको जाहिर सी बात है pachis हो सकता है। इसका उद्भवन का उद्भवन काल कितना है? इस रोग का उद्भवन काल एक से दो दिन तक होता है। जी हाँ, एक से दो दिन का होता है। और pachis रोग के लक्षण जानते हैं क्या है? पहला हमारा pachis रोग में 10 से 15 दस्त आते हैं। जी हाँ, दिन भर में आपको देखा जाए तो 10 से 15 दस्त आते ही हैं। और पेट में मरोड़ होती है तथा दस्त के साथ खून भी आता है। जैसा कि मैंने बताया एमीबिक pachis होता है, उसमें दस्त के साथ खून भी आता है और घाव भी हो जाते हैं, आंतों में सूजन भी आ जाती है और दस्तों में आव निकलता है, पेट में अधिक ऐंठन होती है। जी हाँ, पेट में बहुत अधिक ऐंठन होती है और रोगी निर्बलता तथा काफ़ी कमजोर अनुभव करता है और रोगी को ज्वर भी आ सकता है। जी हाँ, रोगी जो है उसे ज्वर भी आ सकता है। आगे है हमारा बच्चों क्या है pachis रोग का उपचार। जी हाँ, pachis रोग का उपचार क्या है? पहला हमारा pachis सा के जो साथ यदि ज्वर भी हो तो डॉक्टर की सलाह से उपचार कराना चाहिए। जी हाँ, यदि pachis है उसके साथ भी फीवर की प्रॉब्लम है, उसे व्यक्ति को बुखार है, ज्वर है, तो उसे डॉक्टर के साथ सलाह करना चाहिए, उपचार कराना चाहिए और रोगी की अच्छी तरह से देखभाल करनी चाहिए। उसके बाद थर्ड है हमारा रोगी को तरल तथा सुपाच्य भोजन देना चाहिए। जी हाँ, हल्का भोजन देना चाहिए। जैसा कि आप सबने तरल भोजन और कठोर भोजन इन सभी के बारे में जाना था, तो आप सब हल्का भोजन देंगे, तरल सुपाच्य भोजन देंगे रोगी को, pachis रोगी को। फिर उसके बाद हमारा है रोगी के शरीर में जल की कमी नहीं होने देंगे। जी हाँ, उबाल कर पानी को शुद्ध करके रोगी व्यक्ति को समय समय पर देते रहेंगे। और फाइव हमारा रोगी के आराम की पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए। जी हाँ, रोगी को रेस्ट करने की पूर्ण व्यवस्था भी होनी चाहिए। उसके बाद हमारा सिक्स है, रोगी की व्यक्तिगत सफाई पर विशेष ध्यान देना चाहिए। जी हाँ, रोगी की जो व्यक्तिगत सफाई है उसके साफ सफाई के बारे में बहुत ध्यान देना चाहिए। और जैसे कि उसके वस्त्र भी साफ रहने चाहिए, उसे ज़्यादा गंदगी में नहीं रहने देना चाहिए। और नेक्स्ट है हमारा pachis के रोगी को दाल का पानी, सूप, जूस, फल, पतला दलिया देना चाहिए। जी हाँ, तरल पदार्थ देना चाहिए रोगी व्यक्ति को। उसके बाद हमारा एट नंबर है, रोगी को पूर्ण तरल भोज्य पदार्थ देना चाहिए। देखिए बच्चों, आप सब कितने कम लोग लाइव हैं, बहुत कम। ऐसे में आप सब बताइए कि मैं लाइव क्लास लूँ कि आप सबको वीडियो अपलोड करके दूँ। तो आप सब अवश्य अगर लाइव क्लास चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए और दोस्तों में शेयर करिए। हम लोग क्या कह रहे थे, हमने रोगी को पूर्ण तरल भोज्य पदार्थ देना चाहिए। जी हाँ, क्योंकि रोगी के शरीर में जल की अधिक अत्यधिक कमी हो जाती है तथा उसकी पाचन शक्ति जो होती है वो कमजोर हो जाती है, अर्थात क्षीण हो जाती है। इसलिए रोगी गरिष्ठ भोजन पचा नहीं सकता। अधिक गरिष्ठ तेल युक्त तले भुने भोज्य पदार्थ रोग के प्रभाव को बढ़ा सकते हैं। जी हाँ, आधा जैसा कि pachis रो, के रोगी को ज़्यादा तले भुने पदार्थ और मिर्च मसाले ऐसे पदार्थ नहीं देना चाहिए जिससे रोगी को और भी समस्या हो सकती है, इससे रोगी कमज़ोर भी हो सकता है। नेक्स्ट हमारा बच्चों pachis रोग से बचाव। जी हाँ, pachis रोग से बचाव कौन कौन से हैं? फर्स्ट हमारा रोगी के मलमूत्र वमन को कार्बोलिक अम्ल डालकर नष्ट कर देना चाहिए। सेकंड है हमारा मक्खियों को नष्ट कर देना चाहिए और घर की पूर्ण सफाई करनी चाहिए और रोगी को तरल ठंडा भोजन देना चाहिए। उसके बाद रोगी को भोजन में संतरे का रस, खिचड़ी तथा मौसमी का मौसमी का रस देना चाहिए। फोर हमारा रोगी को उबाला हुआ भोजन देना चाहिए। फाइव हमारा रोगी को उबाल कर जल पिलाना चाहिए। मैंने पहले बताया कि रोगी को जरूर उबाल कर ही पानी पिलाएं, जैसे कि शुद्ध पानी ही उसे दें, क्योंकि यह रोग जल जनित रोग होता है, वाटर डिजीज होता है, जो वाटर बर्न अर्थात जो वो अशुद्ध जल के द्वारा उत्पन्न होता है। और नेक्स्ट हमारा बच्चों रोगी को अलग कमरे में रखना चाहिए और उसे पूर्ण विश्राम देना चाहिए। pachis के रोगी को दाल का पानी, सूप, जूस, फल, पतला दलिया देना चाहिए। और उसके बाद हमारे रोगी को पूर्ण तरल भोज्य पदार्थ भी देना चाहिए। अभी तक जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें। अब तो लास्ट बचा है बच्चों, अभी भी टाइम है, आप सब शेयर कर दें।
क्योंकि रोगी के शरीर में जब रोगी को पूर्ण तरल भोज्य पदार्थ देना चाहिए, क्योंकि रोगी के शरीर में क्या होगा, पानी की कमी हो जाएगी। अगर आप तरल भोज्य पदार्थ देंगे, पेय पदार्थ देंगे तो उसे पानी की कमी नहीं हो पाएगी। और गरिष्ठ तेल युक्त तले भुने भोज्य पदार्थ रोगी को प्रभाव को बढ़ा सकते हैं, इससे रोगी कमजोर भी हो सकता है। बहुत हानिकारक होता है कि pachis के रोगी को तले भुने पदार्थ दें। और आशा करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। जितने भी बच्चे आप सब मुझसे लाइव जुड़े हैं, आप सबके लिए बहुत बहुत thanks. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट डे, कल इसी टाइम दोपहर दो बजे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय माता रानी।